नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में साठ चालीस को लेकर छात्रों का Jharkhand बंद 10 अप्रैल को मिला समर्थन। छात्रों ने 10 अप्रैल को Jharkhand बंद का आह्वान किया है। ये बंद साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में बुलाया गया। इसकी सारी तैयारी हो चुकी है। इस बाबत छात्रों के एक संगठनों द्वारा बाबू वाटिका मोराबादी Ranchi में शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई और शांतिपूर्ण रणनीति के बारे में जानकारी दी गई। सबसे पहले टाइगर jagrnath महतो को श्रद्धांजलि दी गई। इसके बाद Jharkhand यूथ एसोसिएशन ने पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा है कि टाइगर jagrnath महतो के आकस्मिक निधन से पूरा राज्य सदमे में है। उनका सबसे बड़ा सपना 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करना था, लेकिन अफसोस वो पूरा नहीं हो सका। इसलिए हम तमाम झारखंडियों का फर्ज है कि हम उनके सपनों को पूरा करें। दूसरी तरफ Jharkhand 60-40 वाली नियोजन नीति के आधार पर बहाली निकाल रही है ताकि दूसरे राज्य के ज़्यादातर लोग नौकरी में आ सके। राज्य के छात्र लगातार 60-40 खिलाफ व खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति की मांग को लेकर आंदोलनरत हैं, लेकिन सरकार के कान में जू तक नहीं रेंग रही। इसलिए हम 10 अप्रैल दिन सोमवार को Jharkhand बंद का आह्वान करते हैं। कुछ छात्र नेता सरकार से मिलकर आंदोलन को टालने की षड्यंत्र कर रहे हैं, जिससे सावधान रहने की जरूरत है। मौसम विभाग की ओर से 9 अप्रैल रविवार के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि राज्य के दक्षिणी पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां जिला तथा निकटवर्ती मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ जिला में कहीं-कहीं गर्जन के साथ वज्रपात भी होने की संभावना है। इस दौरान हल्की वर्षा भी हो सकती है। मौसम केंद्र ने शनिवार को भी इस जिलों में कुछ जगहों पर हल्की बारिश का अनुमान जताया था। इसके बाद 10 अप्रैल को शाम के समय आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। हालांकि मौसम के शुष्क रहने का ही अनुमान है। इसके बाद 11 अप्रैल से आसमान साफ हो जाएगा और मौसम शुष्क रहेगा। बता दें राजधानी Ranchi में भी मेघगर्जन के साथ वर्षा की संभावना जताई है। Jharkhand मंत्रालय घेराव करने की तैयारी में बीजेपी। 11 अप्रैल को Jharkhand मंत्रालय घेराव कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए Jharkhand बीजेपी के प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी रविवार सुबह 10 बजे Ranchi आ रहे हैं। तीन दिवसीय Jharkhand प्रवास में लक्ष्मीकांत वाजपेयी 11 अप्रैल को पार्टी द्वारा आयोजित आंदोलन में भी शामिल होंगे। बता दें Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी रविवार 9 अप्रैल से तीन दिवसीय Ranchi प्रवास पर रहेंगे। भाजपा प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने जानकारी देते हुए कहा है कि लक्ष्मीकांत वाजपेयी सेवा विमान से रविवार सुबह 10 बजे नई दिल्ली से Ranchi पहुंचेंगे। इस दौरान 11 अप्रैल को Jharkhand मंत्रालय घेराव में भी वे शामिल होंगे।
Ranchi में बढ़ने लगी कोरोना संक्रमितों की संख्या। Jharkhand में 24 घंटे में छह सौ सड़सठ सैंपल की जांच में शनिवार 8 अप्रैल को छह कोरोना पॉजिटिव केस सामने आए हैं। फिलहाल राज्य में कोविड के अंठावन मामले सक्रिय हैं। बता दें, देश भर में कोरोना संक्रमितों की संख्या में तेजी से बढ़ रही है। Jharkhand में भी पिछले सात दिनों से लगातार अलग अलग जिलों में कोरोना संक्रमित मिल रहे हैं। पिछले 24 घंटे में छह सौ सड़सठ सैंपल की जांच में शनिवार 8 अप्रैल को छह कोरोना पॉजिटिव केस मिले हैं। राज्य में कोरोना के अंठावन केस एक्टिव वर्तमान में हैं। लगातार कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले के बावजूद Jharkhand के अस्पतालों में कहीं भी अलर्टनेस नहीं दिखता। डॉक्टरों के अनुसार कोरोना संक्रमण को लेकर गंभीर नहीं है। कोरोना के बढ़ते खतरे की जानकारी होने के बावजूद मरीज और उनके स्वजन मास्क लगाने या शारीरिक दूरी का पालन करने को लेकर सीरियस नहीं हैं। Jharkhand में इसी महीने होगी 9000 हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand में एक कहावत बेहद ही चर्चित है, यहाँ भगवान मिलना मुश्किल नहीं बल्कि सरकारी नौकरी मिलना बेहद ही मुश्किल है। बता दें, इस कहावत को चरितार्थ कर रहा हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया जो पिछले सात वर्षों से चल रही है। लंबी कानूनी लड़ाई लड़ने के बाद अब सुखद बात यह है कि करीब 9000 अभ्यर्थियों के अच्छे दिन आने वाले हैं। 2016 से चल रही हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया अब अंतिम चरण में है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने विभिन्न विषयों के लिए चयनित किए गए ऐसे शिक्षक अभ्यर्थियों की सूची राज्य सरकार को नियुक्ति के वास्ते भेजना शुरू कर दिया है। Jharkhand के सभी गर्भवती महिलाओं का होगा शुगर टेस्ट। गर्भावस्था के दौरान होने वाले मधुमेह का प्रभाव जच्चा और बच्चा के लिए कभी-कभी खतरनाक होता है। एक ओर जच्चा तो दूसरी ओर गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए मधुमेह नुकसान पहुंचाता है। अब इसी को देखते हुए केंद्र और राज्य सरकार की ओर से जननी शिशु सुरक्षा योजना के तहत गर्भवती महिलाओं को मधुमेह की जांच अनिवार्य की जा रही है। बता दें, सभी सरकारी अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों में एंटीनेट चेकअप में अब मधुमेह की जांच भी की जाएगी। इसके लिए धनबाद में ग्लूकोज लिक्विड जार सरकार की ओर से मुहैया कराए गए हैं। Civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने बताया है कि इसी सप्ताह से गर्भवती महिलाओं में नई पद्धति के तहत मधुमेह की जांच शुरू करा दी जाएगी। जगरनाथ महतो की राजनीति विरासत संभालेंगी पत्नी। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने जगरनाथ महतो के रूप में कुर्मी समाज का अपना एक सशक्त नेता खोया है। इसकी भरपाई पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के लिए बड़ी चुनौती के रूप में सामने खड़ी हो गई है। पार्टी सूत्रों की माने तो दिवंगत जगरनाथ महतो के उत्तराधिकारी उनकी पत्नी बेबी देवी होगी। बता दें, विधानसभा क्षेत्र डुमरी के उपचुनाव में झामुमो उन्हें चुनाव मैदान में उतारेगा। उनके बेटे की उम्र 25 वर्ष से कम है और उपचुनाव होने तक भी वह 25 की उम्र तक नहीं पहुंच पाएगा। दूसरा अहम सवाल यह भी है कि जगन्नाथ महतो के निधन के बाद स्कूली शिक्षा विभाग और उत्पाद विभाग किसे सौंपा जाएगा। यह बात सही है कि महतो समाज की आबादी राज्य में करीब चौदह फीसदी है, लेकिन आज झामुमो जिस सामाजिक गठजोड़ की बुनियाद पर सियासत कर रहा है, उसमें महतो समाज के साथ साथ मांझी और मुस्लिम के जुड़ाव को भी दरकिनार नहीं किया जा सकता।
Jharkhand में इंटर के छात्रों को मिलेंगे किताब के पैसे। Jharkhand में इंटरमीडिएट परीक्षा भी खत्म हो चुकी है, लेकिन अब जाकर शिक्षा विभाग की नींद खुली है। वह यूँ कि परीक्षा दे चुके छात्र छात्राओं को अब राज्य सरकार किताबें के पैसा देगी। ऐसा सिर्फ बारहवीं के छात्र छात्राओं के साथ ही नहीं होगा, बल्कि ग्यारहवीं के छात्र छात्राओं को भी डीबीटी के माध्यम से किताबों की राशि दी जाएगी। वहीं ग्यारहवीं की परीक्षाएँ भी सत्रह अप्रैल से शुरू हो रही है, जो उन्नीस अप्रैल तक चलेंगी। इसके लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिलों से छात्र छात्राओं की जानकारी मांगी है। बता दें, राज्य के प्लस टू स्कूलों का 2022-23 का शैक्षणिक सत्र जुलाई 2022 से शुरू हुआ था। बीजेपी ने की ग्यारह को सचिवालय घेराव की तैयारी। Hemant सरकार के खिलाफ प्रखंड और जिला स्तरीय प्रदर्शन के बाद प्रदेश भाजपा 11 अप्रैल को प्रदेश भर के हजारों कार्यकर्ताओं के साथ प्रोजेक्ट भवन सचिवालय का घेराव करेगी। कार्यक्रम की तैयारी को लेकर सांसद के चालू सत्र के बीच नई दिल्ली में प्रदेश अध्यक्ष के आवास पर राज्य से जुड़े पार्टी के सभी सांसदों की बैठक भी हुई। इसमें प्रदेश प्रभारी डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, अन्नपूर्णा देवी, प्रदेश महामंत्री एवं सांसद आदित्य साहू, डॉक्टर प्रदीप वर्मा, बाल मुकुंद सहाय शामिल हुए। बता दें, दिल्ली से लौटते ही सभी नेता अपने अपने क्षेत्र में तैयारियों में जुट गए हैं। Jharkhand को वंदे भारत की सौगात देंगे पीएम मोदी। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिकंदराबाद तिरुपति के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। पीएम मोदी सिकंदराबाद तिरुपति वंदे भारत एक्सप्रेस के साथ ही चेन्नई कोयम्बटूर वंदे भारत एक्सप्रेस को भी हरी झंडी दिखाएंगे। ऐसे में Jharkhand वासियों की भी अब उम्मीदें बढ़ गई है कि जल्द से जल्द यहां भी वंदे भारत ट्रेन सरपट पटरियों पर दौड़ेंगी। हालांकि अटकलें तेज है कि Jharkhand में Ranchi से पटना के लिए वंदे भारत ट्रेन 25 अप्रैल से शुरू हो सकती है, लेकिन अभी तक इस खबर पर मुहर नहीं लगी। कहा जा रहा है कि यह ट्रेन कई सुविधाओं से लैस होगी। Ranchi और पटना के बीच की दूरी छः घंटे से भी कम में यह ट्रेन पूरा करेगी। साथ ही वंदे भारत ट्रेन टाटी सिलवे, बीआईटी मेसरा, बरकाकाना और हजारीबाग शहरों से होते हुए पटना और Ranchi को कवर करेगी और अन्य वंदे भारत ट्रेनों की तरह सप्ताह में छः दिन चलेगी। डीजी सीआरपीएफ ने चतरा मुठभेड़ में शामिल जवानों को किया सम्मानित। सीआरपीएफ के महानिदेशक डॉक्टर सुजय लाल थाउसेन दो दिवसीय Jharkhand दौरे के क्रम में चतरा मुठभेड़ में शामिल तैंतीस पदाधिकारियों कर्मियों का हौसला बढ़ाया। हजारीबाग के बरही स्थित 203 कोबरा बटालियन में शनिवार को आयोजित सम्मान समारोह में डीजी सीआरपीएफ डॉक्टर थाउसेन ने सभी तैंतीस पदाधिकारियों कर्मियों को डीजी डिस्क व प्रशंसा पत्र देकर सम्मानित किया। मुठभेड़ की यह घटना चतरा जिले के लवालंग थाना क्षेत्र के नौडीहा जंगल में तीन अप्रैल की सुबह हुई थी। तब उस मुठभेड़ में पांच इनामी नक्सली मारे गए थे, जिसमें 25-25 लाख रुपए के दो इनामी सैक सदस्यों के अलावा 5-5 लाख रुपए के इनामी तीन सब जोनल कमांडर शामिल थे।
आदिवासी संगठनों के Ranchi बंद का असर। Jharkhand पहान महासंघ, केंद्रीय सरना समिति एवं विभिन्न आदिवासी सामाजिक संगठनों द्वारा सरना झंडा जलाने के विरोध में शनिवार को Ranchi बंद बुलाया गया था। आदिवासी सामाजिक संगठनों ने इस बंद को सफल बताया। Ranchi बंद को सफल बनाने के लिए सुबह से ही लोग सड़क पर उतर गए थे। पुलिस भी Ranchi बंद को देखते हुए चौकस थी। ऐसे में पुलिस ने Ranchi बंद कराने सड़क पर उतरे प्रदर्शनकारियों को समझाया। इस क्रम में कई प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार भी किया गया। बता दें, केंद्रीय सरना समिति एवं पहान महासंघ के लोगों ने Ranchi के करमटोली चौक को जाम किया था, जिससे चारों ओर घंटों भीड़ लगी रही। कांके सरना समिति के लोग कांके के नगड़ी बोगड़िया सड़क बंद रखा था। कोकर चौक में भी घंटों आदिवासी सड़क पर उतरकर बंद कराते रहे। Ranchi के नामकुम में धार्मिक सौहार्द बिगाड़ने का प्रयास। Ranchi के नामकुम स्थित शिव मंदिर में असामाजिक तत्वों द्वारा तोड़फोड़ कर धार्मिक सौहार्द बिगाड़ने का प्रयास किया गया। घटना राजाऊ लातू में उनीडीह के प्रसिद्ध शिवलोक धाम मारासिल्ली पहाड़ स्थित शिव मंदिर की है। मामले में शिवलोक धाम मारासिल्ली पहाड़ ट्रस्ट के सदस्यों ने प्राथमिकी दर्ज कराई है। सदस्यों ने बताया है कि शनिवार की सुबह सूचना मिली कि मुख्य मंदिर, स्टोर रूम, बैठक रूम, दो दान पेटी का ताला तोड़कर पैसे एवं पीतल कांसा के बर्तन चोरी कर लिया गया। भगवान शिव का त्रिशूल, पंचमुखी हनुमान मंदिर के चार दीवारी को क्षतिग्रस्त कर फेंक दिया गया। सदस्यों ने कहा है कि जल्द गिरफ्तारी नहीं हुई तो विरोध में नामकुम बंद की घोषणा की जाएगी। Ranchi में बच्चों की लड़ाई में चली ताबड़तोड़ गोली। Ranchi के सुखदेव नगर थाना क्षेत्र में ताबड़तोड़ फायरिंग की खबर सामने आ रही है। सूत्रों की माने तो क्षेत्र में घरों पर भी फायरिंग की खबर है, साथ ही हवाई फायरिंग भी हुई है। बताया जा रहा है कि इलाके में बच्चों की आपसी लड़ाई के बाद फायरिंग हुई है। अपराधियों ने कई राउंड फायरिंग की। घटना सुखदेव नगर के न्यू आनंद नगर की है। स्थानीय लोगों के अनुसार अपराधी सात से आठ की संख्या में थे। हालाँकि घटनास्थल पर पुलिस पहुँच चुकी है। बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के दुनिया की सबसे ऊँची चोटी एवरेस्ट फतह करने निकली Asmita Dorji. Tata steel adventure foundation की सीनियर इंस्ट्रक्टर अस्मिता दोरजी अपने साहस का परिचय देते हुए एक बार फिर एवरेस्ट के कठिन अभियान पर निकल गई है। अस्मिता के लिए यह अभियान और भी कठिन इसलिए हो जाता है क्योंकि वह बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट की दुनिया की सबसे ऊँची चोटी एवरेस्ट अठासी मीटर फतह करने जा रही है। इस अभियान में टाटा स्टील उनका सहयोग कर रही है। इससे पूर्व 2022 में बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के एवरेस्ट फतह करने वाले अस्मिता मात्र 100 मीटर से चूक गई थी।
9 से 14 अप्रैल तक चड़क पूजा। Jharkhand के सरायकेला खरसावां में 9 अप्रैल से 14 अप्रैल तक चड़क पूजा आयोजित की जाएगी। चड़क पूजा के दौरान पारंपरिक घट यात्रा निकाली जाएगी। खरसावां अंचल कार्यालय की ओर से इसकी तैयारी जोरों पर चल रही है। खरसावां में चड़क पूजा का आयोजन सरकारी खर्च से होता है। बता दें, चड़क पूजा पर करीब चालीस हजार रुपये खर्च होता है। 9 से 14 अप्रैल तक चड़क पूजा का आयोजन किया जाएगा। 9 अप्रैल को रात साढ़े नौ बजे शुभ घट, 10 अप्रैल को शाम साढ़े सात बजे माथा घाट, वहीं 10 अप्रैल को ही रात 10 बजे दुर्गा माँ की यात्रा घाट, 11 अप्रैल शाम साढ़े सात बजे वृंदावनी, 12 अप्रैल शाम सात बजे शंकर जी का गरिया भार। नगर विकास विभाग में सोलह सौ अठासी पदों के लिए नियुक्ति शुरू। नगर विकास एवं आवास विभाग में सोलह सौ अठासी पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और शीघ्र ही इन पदों के लिए परीक्षा की तिथियों की घोषणा की जा सकती है। विभाग से सोलह सौ अठासी पदों की अधियाचना कार्मिक विभाग को भेजी गई थी, जिसे उसी रूप में कार्मिक विभाग की ओर से कर्मचारी चयन आयोग को भेज दिया गया। कर्मचारी चयन आयोग अब परीक्षा की तिथियों की घोषणा करेगा और नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर तैयारियों को अंतिम अंजाम तक पहुंचाएगा। बता दें, राज्य में बड़े पैमाने पर कर्मचारियों की नियुक्ति की तैयारी की जा रही है। इसी क्रम में नगर विकास विभाग ने भी सोलह सौ अठासी पदों के लिए अधियाचना कार्मिक विभाग को भेजी थी। Jharkhand पुलिस की आंखें बंद, ईडी ले रही भ्रष्टाचार पर एक्शन। राज्य में अनियमितता व भ्रष्टाचार Jharkhand पुलिस को नहीं दिख रहा। यूं कहे तो इस मामले में पुलिस की आंखें बंद है। यह सिर्फ ईडी को ही दिख रहा है और ईडी इसे पकड़ भी रही है। पुलिस शांत व हाथ पर हाथ धरे बैठी है। ईडी दौड़ रही है। ईडी ही पकड़कर Jharkhand पुलिस को कार्रवाई के लिए दे रही है। प्राथमिकी की अनुशंसा भी कर रही है। कुछ तो ऐसे मामले हैं जिस पर ईडी की अनुशंसा के बावजूद पुलिस को एफआईआर करने में महीनों लग गए। जीरो टॉलरेंस पर पुलिस की यह निष्क्रियता Jharkhand पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठा रही है। वहीं वरीय पुलिस अधिकारी इस विषय पर बोलने से बच रहे हैं। हथियार के साथ तीन पीएलएफआई माओवादी गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत आनंदपुर थाना क्षेत्र से पुलिस द्वारा वाहन चेकिंग अभियान के दौरान बीती रात एक पल्सर बाइक पर सवार तीन युवकों को भागने के क्रम में पुलिस ने धर दबोचा। छानबीन व जांच पड़ताल करने पर उनके पास दो लोडेड कट्टे और एक सिक्सर के अलावा पीएलएफआई के नक्सली चंदे की रसीद बरामद की गई, जिसके बाद पुलिस ने तीनों युवकों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार तीनों युवक आनंदपुर थाना क्षेत्र के बेड़ा तुलुंडा गांव के रहने वाले हैं, जिसमें एक 20 वर्षीय अमित तोपनो, दूसरा 25 वर्षीय बीएस लखवा और तीसरा संतनु लखवा उर्फ संतोष लखवा है। तीनों एक ही गांव बेड़ा तुंडा के रहने वाले हैं।
कुर्मी आंदोलन से 9 और 10 अप्रैल को 130 ट्रेनें रद्द। खड़गपुर रेल मंडल के खेमासुली और आद्रा रेल मंडल के कौस्तूर रेलवे स्टेशन में कुर्मी आंदोलनकारियों के रेल चक्का जाम से रेल यात्रियों को फिलहाल कोई राहत नहीं मिलती दिख रही। इसी के मद्देनजर दक्षिण पूर्व रेलवे ने 9 और 10 अप्रैल को खड़गपुर, आद्रा और चक्रधरपुर रेल मंडल से गुजरने वाली 130 ट्रेनों का परिचालन रद्द करने की सूचना जारी कर दी। रद्द 130 ट्रेनों में से 60 ट्रेनें चक्रधरपुर रेल मंडल से गुजरने वाली है। धनबाद में 9 से 15 वर्ष के 8 लाख बच्चों को वैक्सीन का लक्ष्य। धनबाद उपायुक्त संदीप सिंह की अध्यक्षता में समाहरणालय में एमआर अभियान को लेकर 8 अप्रैल को बैठक हुई, जिसमें 12 अप्रैल 2023 से शुरू हो रहे एमआर अभियान के सफल क्रियान्वयन एवं शत प्रतिशत उपलब्धि हेतु विशेष चर्चा की गई। इस दौरान उपायुक्त ने जिला शिक्षा पदाधिकारी और समाज कल्याण पदाधिकारी को अभियान के क्रियान्वयन में आ रही समस्याओं को दूर करने हेतु विद्यालयों और आंगनबाड़ी केंद्रों की ओर से जागरूकता फैलाने हेतु रैली निकालने का निर्देश दिया। उन्होंने स्कूलों में पेरेंट्स टीचर मीटिंग कराकर अभिभावकों को अभियान के प्रति जागरूक सुनिश्चित करने को कहा। मीजल्स रूबेला की गंभीरता को देखते हुए उपायुक्त ने सभी विद्यालयों को इस अभियान में सहयोग करने को कहा है। फुटबॉल सेंटर ऑफ एक्सीलेंट के लिए गुमला में उमड़े खिलाड़ी। Jharkhand खेल प्राधिकरण के तत्वाधान में नवसृजित सेंटर फॉर एक्सीलेंस फुटबॉल प्रशिक्षण केंद्र के लिए बालक एवं बालिका वर्ग के 16 वर्ष से 22 वर्ष तक के खिलाड़ियों का चयन होना है। इसके लिए शनिवार से गुमला के तंग इग्नासियुस हाई स्कूल में आयोजित ट्रायल के पहले दिन 200 से अधिक खिलाड़ियों ने चयन प्रक्रिया में भाग लिया। पहले दिन 200 से अधिक खिलाड़ियों का बैटरी टेस्ट एवं स्किल टेस्ट लिया गया। बैटरी टेस्ट के अंतर्गत ऊंचाई वजन 30 मीटर 10 मीटर गुणा छः stall running, ball throw 800 metre, vertical jump समेत कई तरह के टेस्ट लिए गए। तेज हवा के साथ बारिश के आसार। Jharkhand में आज मौसम में बदलाव हो सकता है। राजधानी समेत राज्य के दक्षिणी और निकटवर्ती भागों में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं भी चल सकती है। इससे मौसम कुछ देर के लिए सुहाना हो सकता है, लेकिन बाद में गर्मी बढ़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में दक्षिणी दिशा से हवा आने के कारण मौसम में बदलाव होगा, लेकिन यह व्यापक नहीं होगा। गर्मी से ज़्यादा राहत मिलने की संभावना कम है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.